इन Cinderella परिकथा, भाग एक। Cinderella नाम की एक लड़की एक बार की बात है। Cinderella नाम की एक लड़की अपनी सौतेली माँ और दो सौतेली बहनों के साथ रहती थी। Cinderella को हर सुबह अंधेरे और ठंड के मौसम में उठकर आग जलानी पड़ती थी। Cinderella खाना बनाती थी। Cinderella आग जलाती रहती थी। बेचारी लड़की आग के पास राख और राख से साफ नहीं रह पाती थी। तुम कितनी गंदी हो, उसकी दो सौतेली बहनें हंस पड़ीं। इसीलिए उन्होंने उसे Cinderella कहा। एक दिन उनके गांव में एक बड़ी खबर की घोषणा की गई। राजकुमार के लिए दुल्हन खोजने का समय आ गया था और राजा और रानी एक पार्टी करने जा रहे थे। देश की सभी युवतियों को आने के लिए आमंत्रित किया गया था। सौतेली बहनें खुशी से पागल हो गईं। वे अपने सबसे खूबसूरत गाउन पहनेंगी और अपने बालों को सबसे शानदार तरीके से संवारेंगी। इसमें कोई शक नहीं कि वे ही राजकुमार का पक्ष जीतने वाली होंगी। Cinderella को अब अतिरिक्त काम करना था। उसे अपनी सौतेली बहनों के लिए नवीनतम फैशन के दो शानदार गाउन सिलने थे। और तेज, एक सौतेली बहन चिल्लाई। तुम इसे ड्रेस कहते हो? दूसरा चिल्लाया। ओह प्रिय, Cinderella ने कहा, मैं कब कर सकती हूँ? सौतेली माँ कमरे में आई। तुम कब क्या कर सकते हो? ठीक है, लड़की ने कहा, मुझे बॉल के लिए अपनी पोशाक बनाने का समय कब मिलेगा? तुम? सौतेली माँ चिल्लाई। किसने कहा कि तुम बॉल पर जा रहे हो? क्या तुमने सुना? एक सौतेली बहन हंसी से लोटपोट हो गई। Cinderella, बॉल पर जा रही हो? ऐसे दिख रहे हो? उसकी सौतेली बहनें जोर से हंस पड़ीं। उन्होंने कभी भी सामने के दरवाजे में ऐसी गंदगी नहीं आने दी। Cinderella ने मन ही मन सोचा, मैं देखने में भले ही गड़बड़ लग रही हूं, लेकिन मैं गड़बड़ नहीं हूं, वास्तव में नहीं। और अगर मैं कर सकती तो मैं बॉल पर जाती। जल्द ही वह बड़ा दिन आ गया। सौतेली माँ और सौतेली बहनें बड़ी रात के लिए जाने के लिए तैयार थीं। भाग दो। बड़ी पार्टी उन्हें लेने के लिए एक बढ़िया गाड़ी आई। सौतेली माँ और सौतेली बहनें उसमें चढ़ गईं। अलविदा, Cinderella ने पुकारा। अच्छा समय बिताओ। लेकिन सौतेली माँ और सौतेली बहनों ने कोई जवाब नहीं दिया। गाड़ी का दरवाजा बंद हो गया और वे धूल के बादल में उड़ गईं। आह, Cinderella ने कराहते हुए कहा, जब गाड़ी पत्थर की सड़क पर धीरे धीरे चल रही थी। काश मेरे लिए भी बॉल पर जाने का कोई रास्ता होता। तभी अचानक उसके सामने एक परी आ खड़ी हुई। तुमने बुलाया? परी ने कहा। मैंने किया? Cinderella ने कहा। तुम कौन हो? बेशक, आपकी परी गॉडमदर। मुझे पता है कि आप क्या चाहती हैं और मैं उसे पूरा करने आया हूं। लेकिन, Cinderella ने कहा, मेरी इच्छा असंभव है। माफ करना, परी गॉडमदर ने गुस्से में कहा, क्या मैं अचानक ही प्रकट नहीं हो गई? मुझे लगता है तुमने ऐसा किया होगा, Cinderella ने कहा।
तो फिर मैं ही बताऊँ कि क्या संभव है और क्या नहीं। ठीक है ठीक है, Cinderella ने कहा। उसने अपने गंदे कपड़ों की ओर देखा। लेकिन मेरी ओर देखो, मैं बॉल पर नहीं जा सकती। तुम सचमुच कुछ अस्त व्यस्त दिख रही हो बच्ची, परी गॉडमदर ने धीरे से कहा। लड़की ने कहा, अगर मेरे पास पहनने के लिए कुछ अच्छा भी होता तो भी मेरे पास वहाँ पहुँचने का कोई रास्ता नहीं होता। परी ने कहा, यार, ये सब संभव है। उसने अपनी छड़ी Cinderella के सिर पर थपथपाई। Cinderella एकदम साफ़ हो गई। और तो और, उसने एक खूबसूरत नीला गाउन पहन रखा था। उसके बाल उसके सिर पर सुनहरे रंग की पट्टी में बंधे हुए थे। यह अद्भुत है, Cinderella ने कहा। किसने कहा कि मेरा काम पूरा हो गया है? परी गॉडमदर ने कहा। उसने फिर से अपनी छड़ी थपथपाई। तुरंत एक सुंदर गाड़ी सामने आई, जिसमें एक चालक और चार सफ़ेद घोड़े थे। क्या मैं सपना देख रही हूँ? Cinderella ने आश्चर्य से अपने चारों ओर देखते हुए कहा। यह जितना वास्तविक हो सकता है, उतना वास्तविक है, परी गॉडमदर ने कहा। लेकिन एक बात है जो तुम्हें जाननी चाहिए। वो क्या है? जादू सिर्फ़ आधी रात तक ही रहता है। आधी रात को यह खत्म हो जाएगा। सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। तो मुझे आधी रात से पहले ही पार्टी छोड़ देनी होगी, Cinderella ने कहा। स्मार्ट कुकी, परी गॉडमदर ने कहा। वह पीछे हट गई। मेरा काम यहाँ खत्म हो गया है। धुएँ के एक झोंके में परी गॉडमदर चली गई। Cinderella ने चारों ओर देखा। क्या ऐसा हुआ था? लेकिन वह एक सुंदर गाउन में थी। उसके बालों में एक सुनहरा बैंड था और वहाँ उसका ड्राइवर और चार घोड़े थे। आ रहे हो? ड्राइवर ने पुकारा। मुझे लगता है कि ऐसा ही हुआ होगा, Cinderella ने कहा। वह गाड़ी में चढ़ गई और वे चल पड़े। बॉल के दौरान राजकुमार निराश महसूस कर रहा था। रानी ने अपने बेटे से कहा, तुम्हारे चेहरे पर वह उदास भाव क्यों है? तुम्हें लग रहा होगा कि तुम किसी शाही बॉल में नहीं हो, जिसे तुम्हारे पिता और मैं सिर्फ़ तुम्हारे लिए आयोजित कर रहे हैं, ताकि तुम दुल्हन ढूंढ सको। मुझे पता है कि तुम और पिताजी मेरा ख्याल रख रहे हैं, राजकुमार ने कहा। फिर भी कुछ गड़बड़ थी। वह पहले ही बॉल में ज़्यादातर युवतियों से मिल चुका था और हेलो कहने के बाद उसके पास कहने के लिए और कुछ नहीं बचा था। देखो, किसी ने सीढ़ियों के ऊपर स्थित बॉलरूम के सामने वाले दरवाजे की ओर इशारा किया। सभी के सिर घूम गए। सीढ़ियों से उतरती वह सुंदर युवती कौन थी? उसने अपना सिर ऊँचा रखा और शालीनता और शान से कदम रखा। वह कौन थी? किसी को पता नहीं था। राजकुमार ने खुद से कहा, उस युवती में कुछ खास बात है। मैं उसे नृत्य करने के लिए कहूँगा। वह Cinderella के पास गया। क्या हम मिले हैं? राजकुमार ने पूछा। मैं अब आपसे मिलकर प्रसन्न हूँ, Cinderella ने झुककर कहा। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं तुम्हें जानता हूँ, राजकुमार ने कहा। लेकिन बेशक यह असंभव है। फिर Cinderella ने कहा, बहुत सी चीज़ें संभव हैं, यदि आप चाहते हैं कि वे सच हों। क्या तुम सचमुच ऐसा मानते हो? राजकुमार ने कहा। मुझे पता है, Cinderella ने कहा। राजकुमार के दिल में एक उछाल महसूस हुआ। वह और Cinderella नाचने लगे। जब गाना खत्म हुआ तो उन्होंने फिर से नृत्य किया और फिर से।
वे हर समय बातें करते और हंसते रहे। जल्द ही बॉल पर मौजूद दूसरी युवतियां ईर्ष्या करने लगीं। वह उसके साथ लगातार नृत्य क्यों कर रहा है? उन्होंने कहा। किसी और को मौका दो। कितना असभ्य! लेकिन राजकुमार सिर्फ Cinderella के साथ रहना चाहता था। दरअसल वे इतनी देर तक नाचते रहे कि Cinderella को घड़ी का पता ही नहीं चला। टोंग! घड़ी की घंटी बजी। Cinderella ने ऊपर देखा। टोंग! घड़ी ने फिर से घंटी बजाई। वह घड़ी की ओर मुड़ी। ओह भगवान! वह चिल्लाई। आधी रात होने वाली है। डोंग! घड़ी ने पुकारा। राजकुमार ने कहा, इससे क्या फर्क पड़ता है? रात अभी बाकी है। डोंग! घड़ी ने फिर से घंटी बजाई। मुझे जाना होगा, Cinderella ने कहा। डोंग! घड़ी बोली। लेकिन हम तो अभी अभी मिले हैं, राजकुमार ने कहा। टोंग! घड़ी बजी। Cinderella ने कहा, मुझे जाना होगा। वह सीढ़ियों की ओर दौड़ी। टोंग! घड़ी चिल्लाई। मैं तुम्हें सुन नहीं पा रहा हूं, राजकुमार ने कहा। घड़ी बहुत तेज बज रही है। टोंग! घड़ी बजी। अलविदा, Cinderella ने कहा। वह जितनी तेजी से भाग सकती थी, सीढ़ियों से ऊपर भागी। टोंग! घड़ी बोली। कृपया एक क्षण रुकें, राजकुमार ने कहा। ओह प्रिय, उसने कहा, क्योंकि सीढ़ियों पर उसके पैर से एक कांच का जूता गिर गया था। लेकिन Cinderella दौड़ती रही। डोंग! घड़ी ने कहा। कृपया एक क्षण प्रतीक्षा करें, राजकुमार ने कहा। डोंग! घड़ी बजी। अलविदा, Cinderella ने आखिरी बार कहा। वह दरवाजे से बाहर भाग गई। टोंग! घड़ी शांत थी। आधी रात हो चुकी थी। रुको, राजकुमार ने पुकारा। उसने उसकी कांच की जूती उठाई और उसके पीछे पीछे दरवाजे से बाहर निकल गया। उसने इधर उधर देखा, लेकिन उसे कहीं भी उसकी नीली पोशाक नहीं दिखी। यही सब कुछ है जो मैंने उससे छोड़ा है। उसने उदास होकर कांच की चप्पल को देखा। उसने देखा कि इसे एक खास तरीके से बनाया गया था, जो किसी और की तरह पैर में फिट नहीं होता। कहीं ना कहीं उस युवती के पास कांच की दूसरी चप्पल होगी, उसने कहा। मैं उसे ढूंढ लूंगा, और जब मैं उसे ढूंढ लूंगा तो मैं उसे अपनी दुल्हन बनने के लिए कहूंगा। राजकुमार गांव-गांव और झोपड़ी झोपड़ी घूमता रहा। एक के बाद एक युवतियां अपना पैर कांच की चप्पल में डालने की कोशिश करती रहीं, लेकिन कोई भी उसमें नहीं घुस पाई। उसने पूछा कि क्या उनके पास दूसरी कांच की चप्पल है? किसी के पास नहीं थी। और राजकुमार आगे बढ़ गया। अंततः राजकुमार Cinderella की झोपड़ी में आया। वह आ रहा है! एक सौतेली बहन खिड़की से बाहर देखते हुए चिल्लाई। वह यहीं है, अभी दरवाजे पर। दूसरी सौतेली बहन चिल्लाई।
चुप रहो, सौतेली माँ ने फुसफुसाते हुए कहा। वह तुम्हारी बात सुन लेगा, अब तैयार हो जाओ। तुम में से किसी एक को उस चप्पल में अपना पैर फिट करना ही होगा, चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। सौतेली माँ ने Cinderella का सामना करने के लिए घूमकर कहा, मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, उसने गुस्से से कहा। अभी अपने कमरे में जाओ और वहीं रहो, राजकुमार ने दस्तक दी। सौतेली माँ ने दरवाज़ा खोला। अंदर आओ, उसने मीठी, कामुक आवाज़ में कहा। मेरी दो प्यारी बेटियाँ हैं, जिन्हें तुम्हें देखना चाहिए। पहली सौतेली बहन ने कांच के जूते में अपना पैर फिट करने की कोशिश की। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन उसका पैर अंदर नहीं घुस पाया। दूसरी सौतेली बहन ने अपना पैर अंदर डालने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और उन दोनों में से किसी के पास दूसरा कांच का जूता भी नहीं था। राजकुमार ने पूछा, क्या घर में कोई और युवती भी है? कोई नहीं, सौतेली माँ ने कहा। राजकुमार ने कहा तो फिर मैं विदा लेता हूँ। शायद एक और भी हो, Cinderella ने कमरे में कदम रखते हुए कहा। राजकुमार ने कहा, मुझे लगा कि आपने कहा था कि यहाँ कोई अन्य युवा महिला नहीं है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सौतेली माँ उबल पड़ी। यहाँ आओ, राजकुमार ने गर्मजोशी से कहा। Cinderella उसके पास आई। राजकुमार एक घुटने पर बैठ गया और उसके पैर में कांच का जूता पहनाया। ये बिल्कुल फिट बैठता है। ठीक है, मुझे लगता है कि मेरे पास फिर से वह जोड़ी है, Cinderella ने कहा। और उसने अपनी जेब से दूसरी कांच की जूती निकाली। मुझे पता था, वह चिल्लाया। तुम ही हो? क्या? एक सौतेली बहन चिल्लाई। वह नहीं, दूसरी सौतेली बहन चिल्लाई। ऐसा नहीं हो सकता, सौतेली माँ चिल्लाई। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। राजकुमार ने उसकी आँखों में देखा। वह जानता था कि यह युवती वही है जिससे वह मिला था और जिसके साथ उसने नृत्य किया था और जिससे बात करना उसे पसंद था। उसने उसके बालों में राख या उसके चेहरे पर राख नहीं देखी। मैंने तुम्हें ढूंढ लिया है, उसने कहा, और मैंने तुम्हें पा लिया है, Cinderella ने कहा। और इस प्रकार Cinderella और राजकुमार का विवाह हो गया और वे हमेशा खुशी खुशी रहने लगे।